लेक्चर के अंदर हम लोग एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस के बारे में बात करते हैं जो थोड़ी रह गई हैं, और उसके अलावा हम लोग एग्रीकल्चर इनपुट्स में मूव करेंगे, फिर agriculture marketing and then PYQ discussion. इस तरीके से एग्रीकल्चर ख़त्म हो जाएगा। एग्रीकल्चर काफ़ी इंपॉर्टेंट है प्रीलिम पर्सपेक्टिव से, मिनिमम दस मार्क्स का हर साल आता ही आता है। और एग्रीकल्चर के लिए आपको इसके अलावा कुछ कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल भी कोई ज़रूरत नहीं कुछ भी करने की। It is more than sufficient. ना ही कहीं से क्वेश्चन लगाने की ज़रूरत है, ना कुछ करने की, सिर्फ इसी को रिवाइज़ करना है, दैट्स इट। तो जो नई नई न्यू प्रैक्टिस है उसका नाम है सस्टेनेबल शुगर केन इनिशिएटिव। तो देखो, इस जैसे हम कन्वेंशनल शुगर केन की कल्टीवेशन करते हैं तो उसमें काफ़ी सारे इश्यूज़ हैं, जैसे कि वाटर का काफ़ी ज़्यादा यूज होता है। अब जैसे महाराष्ट्र वाला रीजन हो गया, वहाँ पे ड्रॉट कंडीशंस बनी रहती हैं, फिर भी अगर हम वहाँ पे इस तरीके की प्रैक्टिसेस करेंगे तो वाटर स्कार्सिटी के काफ़ी ज़्यादा चांसेस आ जाएंगे। तो इसलिए क्या है कि सस्टेनेबल शुगर केन इनिशिएटिव को लाया गया है। इसमें क्या है कि ओवरऑल जो वाटर का यूज होता है वो कम हो जाता है, लैंड वगैरह की यूज कम होता है और लेबर वगैरह की रिक्वायरमेंट काफ़ी कम हो जाती है, फर्टिलाइज़र वगैरह काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस हो जाते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट बेनिफिट्स हैं इसके अंदर। दूसरी चीज़ क्या है कि जो शुगर केन होता है उसको पहले नर्सरी के अंदर प्रिपेयर किया जाता है। शुगर केन को पहले नर्सरी के अंदर ग्रो किया जाएगा। अब जैसे मान के चलिए ये आपका शुगर केन हो गया, ये आपने ग्रो किया शुगर केन, तो ये इस तरीके से होता है। तो इनको बोलते हैं बड्स। ये हो गई बड्स, ये एक बड हो गई, ये दूसरी बड हो गई। तो इस तरीके से इन बड, इनको बोला जाता है बड्स। और इन्हीं बड्स को क्या है, एज ए सीड यूज किया जाता है for the next cycle, nursery के अंदर प्रिपरेशन करने के लिए। तो जो बर्ड्स की रिक्वायरमेंट हो जाती है सस्टेनेबल शुगर केन इनिशिएटिव में, वो काफ़ी रिड्यूस हो जाती है। और हम लोग क्या है कि काफ़ी ज़्यादा स्पेसिंग रखते हैं जब भी हम एसएसआई को प्रैक्टिस करते हैं। एसएसआई मतलब सस्टेनेबल शुगर केन इनिशिएटिव। तो उसकी वजह से क्या होता है, जो बर्ड्स वगैरह की रिक्वायरमेंट होती है वो रिड्यूस हो जाती है। और जब वाइडर स्पेसिंग होगी तो सनलाइट वगैरह ईजीली पेनिट्रेट कर सकती है, जिसकी वजह से क्या होगा, जो ग्रोथ होगी प्लांट की वो इंक्रीज हो जाएगी सस्टेनेबल शुगर केन इनिशिएटिव के अंदर। दूसरी चीज़ क्या है कि जो वाटर रिक्वायरमेंट है वो करीब चालीस परसेंट तक रिड्यूस हो जाती है, चालीस परसेंट तक रिड्यूस हो जाती है। और एक चीज़ जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो याद रखनी है आपको कि क्या एस एस आई प्रैक्टिस के लिए सिर्फ और सिर्फ ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर को प्रैक्टिस किया जाता है? तो नहीं, केमिकल फर्टिलाइज़र्स भी यूज होते हैं, नो डाउट एट ऑल। तो ये थोड़ा ध्यान रखना है। और इंटरक्रॉपिंग की जाती है एस एस आई के अंदर। इसके अलावा क्या है कि जो बर्ड्स है, ये देख सकते हैं आप, ये इनको बर्ड्स बोलते हैं, ये बर्ड्स हो गई आपकी।
नर्सरी प्रिपरेशन करते ही हैं, आपको पता चल गया। इसके अलावा राइस के लिए भी नर्सरी प्रिपरेशन की जाती है, तो ये थोड़ा ध्यान रखना है। इसके अलावा क्या है कि हम जैसे सनलाइट कम होती है, जैसे नर्सरी है तो नर्सरी के अंदर सनलाइट क्या है कम होती है, तो इसके लिए क्या है हम आर्टिफिशियल बल्ब वगैरह का यूज कर लेते हैं। तो वो बल्ब वगैरह क्या करते हैं आपके, वो क्लाइमेट कंड्यूसिव कंडीशंस क्रिएट कर देते हैं, जिससे क्या है कि जो नर्सरी में जो प्लांट है वो ग्रो हो सके। अब फील्ड प्रिपरेशन की बात की जाए तो देखो जैसा कन्वेंशनल मेथड में होता है वैसा ही क्या है कि एसएसआई के अंदर फील्ड की प्रिपरेशन होती है, जैसे कि टिलेज करते हैं और ऑर्गेनिक मैन्यूर वगैरह डालते हैं, ये सब चीज़ें फुरो वगैरह बनाते हैं जो इरिगेशन के लिए यूज होती है। इसके अलावा क्या है कि जो एन पी के फर्टिलाइज़र होते हैं, जैसे कि यूरिया हो गया आपका, मरियत ऑफ पोटाश हो गई और D A P di ammonium phosphate, इन सब का यूज किया जाता है। और इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक मेथड दोनों का यूज किया जाता है एसएसआई के अंदर। फिर क्या है कि नर्सरी में ग्रो करने के बाद ट्रांसप्लांटिंग की जाती है इन दी फील्ड, जिसको हम प्लांट जिसको हम ट्रांसप्लांटिंग बोलते हैं। इसके अलावा जब हम शुगर केन की प्रोडक्शन करते हैं तो हम क्या है कि इंटरक्रॉपिंग भी कर सकते हैं दूसरी क्रॉप्स की, जैसे कि wheat, potato, cowpea, French French beans, chickpea. ये सब नाम याद नहीं रखने, बस आपको ये याद रखना है कि इंटरक्रॉपिंग की जा सकती है, no doubt in at all. दूसरी चीज़ क्या है कि वीड फ्री एनवायरनमेंट को भी हम प्रैक्टिस करते हैं, जिससे क्या है कि जो वीड वगैरह की जो ग्रोथ है वो नहीं हो पाए, और डीप प्लॉगिंग वगैरह की जाता है, जिससे क्या है कि जो वीड्स वगैरह हैं वो रिमूव हो सकें। जैसे मान के चलिए यहाँ पे वीड्स वगैरह हैं, तो मैं क्या है कि कल्टीवेटर से क्या है कि डीप प्लगिंग कर दूंगा फील्ड की, तो ये जो वीड्स वगैरह हैं वो उनकी डेथ हो जाएगी। तो इस तरीके से क्या है वीड फ्री एनवायरनमेंट क्रिएट किया जाता है। इसके अलावा मल्चिंग की जा सकती है। मल्चिंग आपका नेचुरल तरीके से भी की जा सकती है और सिंथेटिक तरीके से भी की जा सकती है, पिछले लेक्चर्स में हमने देखा है। इसके अलावा क्या है कि कुछ बायो फर्टिलाइजर्स जैसे कि ट्राइकोडर्मा और स्यूडोमोनास, ट्राइकोडर्मा और स्यूडोमोनास को यूज किया जा सकता है फॉर दी ऑर्गेनिक मैन्योर। तो ये सब चीज़ें हैं इसके अंदर। ड्रिप इरीगेशन को प्रैक्टिस कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इस चीज़ में। फुरो इरीगेशन को भी यूज कर सकते हैं। तो अब बस कंपैरिजन देख लेते हैं कि अगर हम फ्लड इरीगेशन करते हैं और ड्रिप इरीगेशन करते हैं तो क्या होगा। तो ड्रिप इरीगेशन में क्या है, पानी की रिक्वायरमेंट कम हो जाएगी। और जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि जो नंबर ऑफ़ इरीगेशंस है ना वो इंक्रीज़ हो जाते हैं ड्रिप इरीगेशन में, ये थोड़ा ध्यान रखना है आपको। और जो यील्ड है वो काफ़ी इंक्रीज़ हो जाती है और फर्टिलाइज़र यूज एफिशिएंसी वो इंक्रीज हो जाती है जब हम ड्रिप इरीगेशन को यूज करते हैं। नेक्स्ट जो टेक्नोलॉजी है वो है हाइड्रोजेल एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये एक पॉलीमर्स की बॉल्स हैं, ये पॉलीमर्स की बॉल्स हैं। तो ये क्या है कि सुपर एब्जॉर्बेंट पॉलीमर से बनी हुई होती हैं। तो ये जैसे मान के चलिए प्लांट है और ये उसकी रूट्स हैं, तो इन जो ये जो बॉल्स हैं उनको मैं क्या है कि यहाँ यहाँ रख देता हूँ, रूट्स के आसपास वाले एरिया में रख देता हूँ। इससे क्या होता है कि जो ये जो बॉल्स हैं, हाइड्रोजेल बॉल्स हैं, वो एज ए वाटर रिजर्वर काम करती हैं वाटर रिजर्वर काम करती हैं फॉर दी प्लांट। और जब मैं थोड़ा सा भी पानी डालता हूँ ना, थोड़ा सा भी पानी डालता हूँ तो ये जो बॉल्स है ना अपना साइज बढ़ा लेती हैं बहुत ज़्यादा। तो ये क्या है धीरे धीरे फिर रूट्स को क्या है कि अपना जो वाटर है उसको सप्लाई करती रहती हैं। तो ये होती है हाइड्रोजेल टेक्नोलॉजी, agriculture टेक्नोलॉजी। इसके बेनिफिट्स क्या है कि जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी है वो इंक्रीज हो जाती है, वाटर यूज एफिशिएंसी इंक्रीज हो जाएगी, सॉइल की जो परमेबिलिटी और इन्फिल्ट्रेशन है वो इंक्रीज हो जाएगा, इरिगेशन की रिक्वायरमेंट कम हो जाएगी और सॉइल इरोजन कम हो जाएगा। ये चीज़ें सिंपल चीज़ें हैं। नेक्स्ट जो टेक्नोलॉजी है वो माइक्रोजियल टेक्नोलॉजी है। माइक्रोजियल टेक्नोलॉजी में क्या होता है कि माइको जो माइकोजिया होता है ना वो क्या होता है, एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन होती है between the plant and fungi. Green plant और फंगी के बीच में क्या है कि एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन होती है माइकोजिया। जो प्लांट होते हैं वो क्या है कि ऑर्गेनिक मैटर को प्रोड्यूस करते हैं by the process of the photosynthesis, और ये जो फूड प्रिपेयर हुआ है वो फंगी को सप्लाई होता है। ये फूड जो है वो फंगी को सप्लाई होता है और जो फंगी होता है वो जो प्लांट है उसको वो न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करता है। ये होता है माइक्रोजियल टेक्नोलॉजी के अंदर। तो इसमें क्या हुआ सिंपल सा कि मेरा जैसे ये प्लांट हो गया, इसके अंदर मैंने क्या है कि एक फंगी लगा दी, ये फंगी होगी माइकोजिया फंगी हो गई। अब जो ये प्लांट है ये फूड प्रोवाइड करेगा इस फंगी को और फंगी क्या है कि इसको न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करेगी। This is mycorrhizal technology. जो ये जो एरिया होता है रूट वाला एरिया उसको राइजोस्फीयर बोलते हैं। इसमें क्या है कि एक राइजोबियम नाम का जो बैक्टीरिया होता है वो थ्राइव करता है, जो कि नाइट्रोजन फिक्सेशन में काम करता है। अब जो ये माइक्रोजियल टेक्नोलॉजी है उसका बेनिफिट क्या है कि नाइट्रोजन फिक्सेशन हो सकता है, रिक्लेमेशन ऑफ वेस्टलैंड जो कि बंजर ज़मीन है उसको क्या है कि हम वापस से खेती कर सकते हैं उस पर। जो सॉइल है उसकी जो एल्कलिनिटी है वो रिड्यूस हो जाती है और जो उसकी फर्टिलिटी है वो इंक्रीज हो जाती है। देखो अब कुछ क्या है कि ये आईसीआर की रिपोर्ट से लिया गया है पूरा डाटा, ये आपको थोड़ा दिमाग में रखना है, हिस्ट्री से भी कॉन्टेक्स्ट में रिलेटेड है और क्योंकि एग्रीकल्चर हिस्ट्री से भी एक क्वेश्चन आता ही आता है हर साल प्रीलिम में, अगर आप ध्यान से गौर करेंगे तो एग्रीकल्चर हिस्ट्री से क्वेश्चन आता है। तो देखो कुछ फेमाइंस हैं वो थोड़े ध्यान रखने हैं आपको। ये फेमाइंस हैं, उनके कॉरस्पॉन्डिंग जो गवर्नर जनरल है ना वो आपको उस टाइम पीरियड से याद रखने हैं, ये आपको खुद करना है। इसमें जो मेन चीज़ है ना वो ये है कि जो सबसे ज़्यादा जो घातर घातक फेमाइन हुआ था ना, जिसके अंदर सबसे ज़्यादा लोग मारे गए थे, वो इंडियन फेमाइन ऑफ 1996-97 था, जो कि प्लेग की वजह से हुआ था। और दूसरी चीज़ क्या था कि जो चापेकर ब्रदर्स थे उनको वो क्या है कि जो तिलक की राइटिंग्स थी ना, तिलक की जो राइटिंग्स थी उनसे इंस्पायर होकर चापेकर ब्रदर्स ने क्या है कि किसका मर्डर किया था, मिस्टर रांड का मर्डर किया था। ये थोड़ा ध्यान रखना है। तो अब क्या है कि इसी के लिए क्या है कि तिलक को सेडिशन के अंदर डाल दिया गया था।
क्योंकि तिलक ने ये लिखा था कि ये जो प्लेग की वजह से जो एपिडेमिक एक्ट नाइनटीन एटीन नाइन्टी सेवन आया है ना, 1897 जो एक्ट आया है, वो ये पावर देता है कि जो पुलिस ऑफिसर्स हैं वो किसी के भी घर में किस कभी भी घुस सकते हैं। और अब क्या है कि आप जानते ही हो कि उस टाइम के जो लोग, जो पुलिस ऑफिसर्स वगैरह थे वो वेमेन के साथ किस तरीके का अत्याचार वगैरह करते थे। तो चापेकर ब्रदर्स क्या है कि तिलक की राइटिंग से इंस्पायर होते हैं और वो क्या है कि जो मिस्टर रांड होते हैं उनका क्या है मर्डर कर देते हैं। तो इनके लिए क्या है कि उनको हैंग कर दिया जाता है और तिलक को क्या है सेडिशन के लिए डाल दिया जाता है। तो ये थोड़ा ध्यान रखना है। इसके अलावा जो इंडिया में कुछ रिवॉल्यूशंस हुई हैं, जैसे कि ग्रीन, ग्रीन रिवॉल्यूशन वीट और राइस के लिए थी, वाइट रिवॉल्यूशन मिल्क के लिए, blue revolution for the fisheries, yellow for the oil seeds and pulse, golden is for the honey, silver is for the egg, brown is for the coffee and grey is for the wool. ये थोड़ा ध्यान रखना है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि अगर इंडिया की हम पोस्ट इंडिपेंडेंस की बात करते हैं, ये असर्शन एंड रीजन टाइप के क्वेश्चंस में पूछा जा सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो देखो हम क्या है कि देखो हम क्या है 1970 ऑनवर्ड हम क्या है फूड सफिशिएंट हुए हैं, फूड सफिशिएंट हुए हैं नाइनटीन सेवेंटीज़ ऑनवर्ड। और फिर क्या है 2000 के बाद क्या है हम फूड सिक्योर्ड हुए हैं और अब हमारे पास क्या है फूड सरप्लस है 2010 ऑनवर्ड। ये थोड़ा ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है, अगर हम पोस्ट इंडिपेंडेंस से और आज तक की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्शन इंक्रीज़ हुआ है ना वो हुआ है आपका एग्स का, करीब sixty eight percent, sixty eight times क्या है इंक्रीज़ हो गया है फूड प्रोडक्शन एग्स का। ये थोड़ा ध्यान रखना है। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि देखो first report of rice cultivation Lothal से हुई थी गुजरात में। Lothal is on the bank of the Bhogavo river, जो कि साबरमती रिवर की एक ट्रिब्यूटरी है। जो कल्टीवेशन है वीट की, बार्ले की, मस्टर्ड की, चिकपी की, कॉटन की, डेट्स की, लोटस की, कोकोनट की, पोमीग्रेनेट, लेमन एंड मेलन, ये हड़प्पा सिविलाइजेशन में हुई है। ऋग्वेदा के अंदर क्रॉप डिस्कशन है किसके बारे में, मानसून वगैरह के बारे में। और जो आपकी ज्वार है उसको ग्रो किया जाता था अरहर, आहार के अंदर। आहार कहाँ पे है, राजस्थान के अंदर है। और ग्रीन ग्राम, ब्लैक ग्राम, इन सबको कल्टीवेट किया जाता था तमिलनाडु के अंदर। थोड़ा ये सब चीज़ें देखो याद रखनी है, मैं इसमें कुछ नहीं कर सकता हूँ क्योंकि ये इंपॉर्टेंट एरिया है। अब देखो जैसे ये क्वेश्चन है कि dam on the river Kaveri constructed by Karikala Chola in Tamil Nadu, 2023 का क्वेश्चन है ये। तो थोड़ा इसको देखिए आप, इसको इसमें कुछ किया नहीं जा सकता है, ये आपको याद ही रखना है, इसमें कुछ नहीं किया जा सकता है। देखो एक और चीज़ यहाँ पे Mughal emperor Babur introduce scented Persian rose to India. Okay, grafting technique was introduced by the Portuguese in Goa. Portuguese travellers introduce groundnut, tobacco, potato, chilli and Amarkantak in India. ये थोड़ा ध्यान रखना है। इसके अलावा देखो जो हाईलाइटेड है वो याद रखना है आपको, कुछ नहीं किया जा सकता इसके अंदर, ध्यान रखना है आपको। वैसे फर्स्ट वेटरनरी कॉलेज जो था वो लाहौर के अंदर ओपन हुआ था। जो आ, आपके सर गिलबर्ट वॉकर थे वो वॉकर सर्कुलेशन दिया था उन्होंने। ओके, जो कि किससे रिलेटेड है, एलिनो लालिनो से इम्पोर्ट रिलेटेड है। तो और first time use of artificial insemination for the cattle breeding वो यूज हुआ था 1925 में। लिनलिथगो कमीशन जो है वो रॉयल कमीशन और एग्रीकल्चर थी, ये थोड़ा ध्यान रखना है। इसके अलावा मैकडो मैकडोवेल्ड कमीशन भी याद रखना है। जो मैकडोवल थे वो मैकडोनल्ड मतलब खाना होता है, मतलब मैकडोनल्ड का आपका ये हो गया रेस्टोरेंट, तो ये फेमाइन कमीशन थी, बस ये ध्यान रखना है आपको। और जो स्ट्रेची कमीशन थी वो आपकी इरिगेशन कमीशन थी। ये सब चीज़ें आप पढ़ते ही हैं स्टैटिक्स के अंदर। ओके, देखो राइस के बारे में बात करें तो देखो राइस का जो एरिया है वो ऑलमोस्ट स्टेगनेंट रहा है पोस्ट इंडिपेंडेंस, लेकिन जो प्रोडक्शन और प्रोडक्टिविटी है वो इंक्रीज़ हुई है काफ़ी ज़्यादा। ये अजर्सन रीजन्स के क्वेश्चंस हैं और ऐसे ही टाइप के क्वेश्चंस आते हैं उसमें प्रीलिम के अंदर अजर्सन रीजन से। अगर हम वीट के बारे में बात करें तो एरिया ऑलमोस्ट कांस्टेंट रहा है देखो अगर, लेकिन जो प्रोडक्टिविटी है वो काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव हुई है और प्रोडक्शन भी काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव हो गया है। सिमिलरली मेज़ के अंदर भी एरिया सेम ही रहा है लगभग, थोड़ा सा इंक्रीज़ हुआ है 2000 ऑनवर्ड, और जो प्रोडक्टिविटी है वो काफ़ी इंक्रीज़ हुई है। तो ये थोड़ी ध्यान रखनी है। इसके अलावा क्या है कि कुछ अब क्या है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या है कुछ एग्रीकल्चर के अंदर कुछ जो टेक्निक्स है ना उनका यूज कर रही है पिछले काफ़ी टाइम से। जैसे कि क्या है कि जीनोम एडिटिंग की टेक्नोलॉजी होगी, जैसे कि zinc finger nuclease transcriptor activator like influence new TALENs बोलते हैं, जेड एफ एन, टैलेंस और क्रिस्पर। ये थोड़ा याद रखना, ये किसकी टेक्नोलॉजी है, ये आपकी जीन एडिटिंग की टेक्नोलॉजीज़ है। इनको हम साइंस एंड टेक में बहुत अच्छे से देखेंगे, डोंट वरी। इसके अलावा क्या है कि जो अगर हम S G N one, S G N two है वो भी किससे रिलेटेड है, जीन एडिटिंग से रिलेटेड है। नेक्स्ट जीनोमिक सिलेक्शन की बात की जाए तो genomic selections S N P technology है, सिंगल न्यूक्लियोटाइड पॉलीमॉर्फिज्म, ये जीनोम से रिलेटेड टेक्नोलॉजी है। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट चीज़ आपको ध्यान रखनी है वो ये है कि जो ट्रांसजेनिक होते हैं जिनको जी एम भी बोला जाता है, ये ध्यान रखना है आपको। इसमें अभी सिर्फ कॉटन ही अलाउड है हमारी कंट्री के अंदर, ये थोड़ा ध्यान रखना है। एडिबल कोई भी क्रॉप अलाउड नहीं है ट्रांसजेनिक की इंडिया के अंदर, डी एम एच इलेवन अभी तक अलाउड नहीं है। ओके, तो बेसिलस थुरंजिस थुरंजिसिस याद रखना है। बॉलगार्ड वन, बॉलगार्ड टू, देखो बॉलगार्ड की तीन वेराइटीज़ हैं जो कॉटन है, बीटी कॉटन।
Bollgard one, Bollgard two, Bollgard three. तो इंडिया में सिर्फ ये दो ही अलाउड है, ओके। लेकिन ये जो वेराइटी है वो क्या है कि हर्बिसाइड टॉलरेंट और है, हर्बिसाइड टॉलरेंट, और इसके अंदर क्या है काफ़ी ज़्यादा अदर इश्यूज भी हैं, इसलिए क्या है गवर्नमेंट ने इसको परमिट नहीं कर रखा है। अब यूपीएससी ने 2021 में क्वेश्चन, 22 में क्वेश्चन पूछा है कि बॉलगार्ड वन बॉलगार्ड टू होते क्या हैं। सिंपल सा आंसर ये हो गया आपका। इसको हम राउंड अप रेडी भी बोलते हैं। और जो हर्ब जो हम लोग हर्बिसाइड यूज करते हैं वो ग्लाइफोसेट होता है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, अब बात करते हैं हम एग्रीकल्चर की गवर्नेंस से रिलेटेड। देखो एग्रीकल्चर में काफ़ी सारी, अब जैसे एग्रीकल्चर के अंदर पानी भी यूज होता है, फर्टिलाइज़र भी यूज होता है, और इसके अलावा मार्केटिंग भी होती है, इनपुट्स वगैरह भी यूज होते हैं, एक्सपोर्ट भी होता है। तो काफ़ी सारी मिनिस्ट्रीज़ इन्वॉल्व है एग्रीकल्चर के अंदर। तो देखो ministry of agriculture, ministry of commerce है ना, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स, उसके अंदर कौन कौन से बॉडीज़ आती हैं, वो आती है अपेडा, मपेडा और N P O P. APEDA, MAPEDA and M P O P. और जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स है वही क्या है जी आई टैग को प्रोवाइड करती है for the various agricultural commodities. इसके अलावा जो बोर्ड्स हैं वो ये ये हैं, इसके अंदर ही बोर्ड्स हैं ये, जैसे कि tea board at Kolkata, coffee board at Delhi, spice board at Cochin, tobacco board at Guntur, rubber at Kottayam. Kottayam कहाँ पे? केरला में। गुंटूर कहाँ है? आंध्र प्रदेश के अंदर। That's it. इसके अलावा जो मिनिस्ट्री ऑफ agriculture environment है वो किससे रिलेटेड है? वो जीएम क्रॉप का अप्रूवल देती है, और उसकी एक बॉडी है स्टैट्यूटरी बॉडी जिसका नाम है जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी। ये किसके अंदर बनी है? ये ई पी ए 1986 के अंदर बनी हुई है, स्टैट्यूटरी बॉडी है ये। इसके अलावा जो एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री है उसके अंदर आई सी ए आर आता है जो कि एक ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशन है, और इसका ही एक सब पार्ट है डायरेक्टरेट ऑफ agriculture एजुकेशन, जो कि क्या है कि एग्रीकल्चर के जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके अंदर क्या पढ़ाई की जाएगी वो आई सी ए आर डिसाइड करता है। किसान विकास जो किसान विकास केंद्र है वो भी एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के अंदर है। जो नेशनल हॉर्टिकल्चर बोर्ड है और कोकोनट डेवलपमेंट बोर्ड है ये एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के अंदर ही है। और जो मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति है वो क्या है कि उसकी जो एक स्टैट्यूटरी बॉडी है सेंट्रल वाटर कमीशन, जो कि क्या है 1945 में बनाई गई थी on the recommendation of the Ambedkar. Ambedkar क्या थे? वाइसराय की जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल थे उसके मेंबर थे। तो ये पॉइंट थोड़ा हिस्टोरिकल पॉइंट से इंपॉर्टेंट है, तो थोड़ा ये याद रखिए। अब जो नेक्स्ट एरिया आता है वो आता है एग्रीकल्चर सब्सिडीज़ से। तो देखो एग्रीकल्चर सब्सिडीज़ क्या है, दो तरीके की होती हैं, एक होती है डायरेक्ट सब्सिडीज़ और एक होती है इनडायरेक्ट सब्सिडीज़। तो जो डायरेक्ट सब्सिडीज़ होती हैं जैसे कि वो क्या है डायरेक्टली फार्मर को दी जाती है in the form of the DBT, direct benefit transfer. जैसे कि पीएम किसान के तहत क्या है दो हज़ार रुपये की इंस्टॉलमेंट जाती है हर तीन महीने पे।
Okay, MSP, FRP, fair and remunerative price, procurement की जो सब्सिडीज़ होती हैं वो डायरेक्ट सब्सिडीज़ का एग्जांपल है। जो इनडायरेक्ट सब्सिडीज़ है उनका जो एग्जांपल है वो है आपका जैसे कि इनपुट्स के ऊपर जो सब्सिडीज़ दी जा रही हैं, जैसे कि सीड्स के ऊपर fertiliser subsidy, power subsidy in the form of the irrigation, ये सब क्या है कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट सब्सिडीज़ होती हैं। अब जो डायरेक्ट सब्सिडीज़ होती हैं दे आर बेटर, क्योंकि उनके अंदर लीकेज नहीं होता है और जो रिसोर्सेज है उनका कंजर्वेशन रहता है। लेकिन इनडायरेक्ट सब्सिडीज़ के अंदर क्या है कि जैसे ट्यूबवेल है तो उसमें पानी चल रहा है तो वो चल ही रहा है, तो ये इनडायरेक्ट सब्सिडीज़ क्या है कि ये दे आर नॉट गुड, तो थोड़ा ये ध्यान रखना है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो मेजर सब्सिडीज़ हैं वो कौन कौन सी हैं? देखो सबसे ज़्यादा जो हम सब्सिडी प्रोवाइड करते हैं वो फूड पे फूड पे सब्सिडी प्रोवाइड करते हैं, उसके बाद फर्टिलाइज़र पे सब्सिडी प्रोवाइड करते हैं, ये थोड़ा ध्यान रखना है। जो फार्मर के लिए जो सब्सिडीज़ दी जाती हैं उसमें जो सबसे ज़्यादा सब्सिडी है वो है आपकी फर्टिलाइज़र के लिए, फिर एमएसपी के लिए, फिर फार्म क्रेडिट दिया जाता है, फिर क्रॉप इंश्योरेंस दिया जाता है। जैसे क्या है, सौ रुपये की सब्सिडी फर्टिलाइज़र पे है, सत्तर रुपये की सब्सिडी गवर्नमेंट एमएसपी को देती है, पचास रुपये की फार्म क्रेडिट को देती है, तीस रुपये की क्रॉप इंश्योरेंस की सब्सिडीज़ प्रोवाइड करती है। ठीक है, तो ये थोड़ा ध्यान रखना है। इसके अलावा जो अब जो इरीगेशन सब्सिडीज़ होते हैं, इरीगेशन सब्सिडी के ऊपर एक जो पॉइंट है वो याद रखना है ये कि इकोनॉमिक सर्वे के अकॉर्डिंग क्या है कि पॉइंट थ्री मीटर पर ईयर हमारी जो ग्राउंड वाटर टेबल्स हैं वो डाउन हो रही हैं, ये थोड़ा ध्यान रखना है। सीड सब्सिडीज़ की बात की जाए, जो सीड्स के ऊपर सब्सिडीज़ दी जाती हैं वो गवर्नमेंट देती है, लेकिन ये क्या है कि फर्म को दी जाती है, डायरेक्टली फार्मर को नहीं दी जाती है, तो ये थोड़ा ध्यान रखना है। नेक्स्ट जो इंडिया है, इंडिया लार्जेस्ट प्रोड्यूसर नहीं है सीड्स का, ये थोड़ा ध्यान रखना है। सीड्स क्या है, दो तरीके के होते हैं, एक होता है सर्टिफाइड सीड्स जो कि क्या है कि कोई अथॉरिटी है उसके द्वारा सर्टिफाइड होते हैं, दूसरे होते हैं फार्म सेव्ड सीड्स। जैसे कि मान के चलो इस साल वीट की कल्टीवेशन हुई तो वीट के कुछ जो सीड्स हैं वो रख लिए गए फार्मर के द्वारा, उनको नेक्स्ट ईयर की साइकिल के अंदर यूज किया जाएगा, वो होते हैं farm saved seeds. Okay, Indian seed act दो उन्नीस सौ छियासठ वाला ये कहता है कि जो गवर्नमेंट है और जो प्राइवेट एंटिटीज़ है ना, वो दोनों के दोनों क्या है कि सीड्स को प्रोड्यूस कर सकते हैं और सीड्स इंडिया में क्या है पेटेंट किया जा सकता है, नो डाउट इन इट। एक जो टर्म जो न्यूज़ में रहती है वो है seed replacement rate. Seed replacement rate का मतलब क्या है कि जैसे सर्टिफाइड सीड्स कितने यूज किए जा रहे हैं डिवाइडेड बाई क्या है कि जो फार्म सेव्ड सीड्स हैं। मान के चलिए कि जो फार्म सेव्ड सीड्स हैं वो सौ यूज किए जा रहे हैं और जो सब्सिडाइज सर्टिफाइड सीड्स हैं वो पचास यूज़ किए जा रहे हैं, तो सीड रिप्लेसमेंट रेट आ गया आपका पॉइंट फाइव यानी कि फिफ्टी परसेंट।
मतलब क्या हुआ कि 50% जो सीड्स हैं वो सर्टिफाइड सीड्स ही यूज हो रहे हैं then comparison to farm seed seed farm saved seeds. तो जितना ज़्यादा ये रेशो होगा ना, उसका मतलब क्या है कि उतनी ज़्यादा प्रोडक्टिविटी होगी, क्योंकि जो फार्म्ड सेव्ड सीड्स होते हैं जो कि फार्मर सेव करता है, उनकी जो प्रोडक्टिविटी होती है ना वो काफ़ी कम होती है। तो जितना ज़्यादा सीड रिप्लेसमेंट रेट होगा उतनी ही ज़्यादा प्रोडक्टिविटी होगी। अगली जो चीज़ इंपॉर्टेंट है वो ये है कि इंडिया के अंदर जो एवरेज सीड रिप्लेसमेंट रेट है वो 20% के अराउंड है और जो हाईएस्ट है वो लेंटिल के अंदर है, सॉरी ग्राम के अंदर है, ग्राम के अंदर ब्लैक ग्राम होता है ना जो चना होता है उसके अंदर है। कुछ सीड्स के टाइप्स होते हैं जैसे कि ब्रीडर सीड्स। <clears throat> ब्रीडर सीड जैसे कि आईसीएआर है वो क्या है कि प्रोड्यूस कर रही है कोई सीड, तो ये हो गया ब्रीडर सीड्स। कुछ होते हैं फाउंडेशन सीड्स। फाउंडेशन सीड्स जो कि क्या है कि मान के चलिए कि कोई ट्रायल वगैरह के लिए यूज हो रहे हैं, वो हो गए फाउंडेशनल सीड्स। सर्टिफाइड सीड्स मतलब क्या हो गया कि गवर्नमेंट क्या है कि इस सीड को सर्टिफाई करती है कि फार्मर यूज कर सकते हैं इस सीड को, ओके, तो वो हो गए सर्टिफाइड सीड्स। फार्मर को क्या है सिर्फ सर्टिफाइड सीड्स की ही एक्सेस होती है, ना कि ब्रीडर्स और फाउंडेशनल सीड्स, इनकी एक्सेस नहीं होती है। एक जो कंसेप्ट न्यूज़ के अंदर है वो है सीड विलेज कंसेप्ट। इसमें कुछ नहीं है, सिंपल सा कंसेप्ट ये है कि जो मान के चलिए वीट को ग्रो किया गया, अब यहाँ से क्या है कि कुछ सीड्स हैं उनको सेव कर लिया जाएगा, सेव कर लिया जाएगा और इनको क्या है कि गांव में बांट दिया जाएगा कुछ लोगों के द्वारा, बस दैट्स इट। ये सीड विलेज कॉन्सेप्ट है और कुछ नहीं है। नेक्स्ट जो है वो ये है कि जो ग्लोबल सीड्स वॉलेट वॉल्ट है वो स्वालबर्द के अंदर है, नॉर्वे के अंदर। देखो ये इसलिए बनाया गया है कि क्या पता किसी कोई दिन ऐसा आ जाए क्लाइमेट चेंज की वजह से कि सीड्स ही नहीं बचें, क्योंकि मान के चलिए जीएम क्रॉप्स को हम प्रमोट करते हैं, जीएम क्रॉप्स को प्रमोट कर रहे हैं, तो उसकी वजह से कहीं ऐसा दिन नहीं आ जाए कि कोई जो नेचुरल सीड्स हैं वो प्रोड्यूस होना ही बंद हो जाए। तो इसलिए क्या है कि कुछ सीड्स को उठा के उनको क्या है कि एक वॉल्ट के अंदर रख दिया गया, स्वालबर्द के अंदर, नॉर्वे के अंदर, दैट्स इट. इंडिया का जो सीड वॉल्ट है वो छांगला के अंदर है, लद्दाख के अंदर। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है आपकी फर्टिलाइज़र सब्सिडीज़। देखो फर्टिलाइज़र सब्सिडीज़ को समझने से पहले थोड़ा ये समझिए कि फर्टिलाइज़र बनता कैसे है। तो देखो फर्टिलाइज़र को क्या है कि काफ़ी ज़्यादा जो पेट्रोलियम डिराइव्ड प्रोडक्ट होते हैं ना, जैसे कि नेफ्था और नेचुरल गैस और अमोनिया, इनसे बनाया जाता है। अब ये पेट्रोलियम डिराइव्ड प्रोडक्ट हैं तो ये क्या है, वॉलेटाइल प्रोडक्ट्स होंगे। तो जब फर्टिलाइज़र को क्या है खेत के अंदर डाला जाता है ना, यूरिया वगैरह को या फिर डीएपी को या फिर एमओपी को, तो ये क्या है इवेपोरेट होना शुरू हो जाते हैं। और जब ये इवेपोरेट होते हैं तो क्या है कि ये लीचिंग करना शुरू कर देते हैं, लीचिंग वगैरह करना शुरू कर देते हैं और ग्राउंड वाटर टेबल वगैरह क्या है हमारी वो प्रदूषित होने लगती है, पॉल्यूट होने लगती है।
तो ये थोड़ा ध्यान रखना है। फर्टिलाइज़र का प्रोडक्शन इंडिया में कौन करता है? देखो both private as well as government entity can do this. जैसे कि इफ़को हो गई जो एक कोऑपरेटिव सोसाइटी है, राष्ट्रीय केमिकल जो कि गवर्नमेंट और ओन्ड है, Mangalore fertiliser by the Vijay Mallya. तो फर्टिलाइज़र का प्रोडक्शन सब कोई कर सकते हैं। नेक्स्ट क्या है कि जो प्लांट होते हैं उसको क्या है कि कुछ मैक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं, कुछ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं, वो चाहिए होते हैं। जैसे कि एन पी के, कैल्शियम और मैग्नीशियम, ये क्या हो गए, और सल्फर, ये मैक्रोन्यूट्रिएंट्स हो गए। कुछ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं वो हो गए, जैसे कि zinc, iron, manganese, copper, boron, molybdenum, ये क्या है कि माइक्रोसीड्स होते हैं, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं। तो जो इनका फंक्शंस है वो थोड़ा आपको देखना है, क्योंकि इसमें कुछ है नहीं बताने लायक, कुछ समझाने लायक है नहीं। नेक्स्ट क्या है कि जो इंडिया है वो सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कंज्यूमर है फर्टिलाइज़र्स का। और जो फर्टिलाइज़र है वो क्या है कि हमारी एट कोर इंडस्ट्री के अंदर आता है। जो आठ इंडस्ट्रीज़ कोर इंडस्ट्रीज़ है हमारी, जैसे कि सीमेंट हो गया, स्टील हो गया, पेट्रोलियम ड्राइड प्रोडक्ट हो गए, तो ये सब का पार्ट है, इलेक्ट्रिसिटी हो गई। एट कोर इंडस्ट्रीज़ में हमारा क्या फर्टिलाइज़र आता है। जो नाइट्रोजनस फर्टिलाइज़र होते हैं उनको आइडेंटिफाई कैसे करोगे आप पेपर के अंदर कि इनके अंदर नाइट्रोजन का यूज हो रहा है? तो देखो उसका सीधा सा तरीका है, अगर किसी भी सॉल्ट के अंदर यूरिया है या फिर क्या है कोई सॉल्ट जिसके अंदर नाइट्रेट है या फिर अमोनियम है या फिर साइनामाइड है, तो वो क्या होगा, वो नाइट्रोजनस फर्टिलाइज़र होगा। That's it. India की बात करें अगर हम, तो देखो जो मेजर सबसे फर्टिलाइज़र यूज होता है इंडिया में वो होता है यूरिया, नाइट्रोजन के लिए urea, MOP for the potash, और जो डीएपी होता है डाई अमोनियम फॉस्फेट, वो फास्फोरस के लिए यूज होता है। ये तीन मेजर सब मेजर फर्टिलाइजर्स हैं जो इंडिया के अंदर यूज होते हैं। जो आइडियल रेशो होना चाहिए एनपीके का वो होना चाहिए four is to two is to one, लेकिन एक्चुअल में क्या होता है eight is to three is to one हो रहा है हमारी कंट्री के अंदर। ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम की वजह है। अब हम यूरिया की स्पेसिफिकली बात करते हैं, तो देखो यूरिया क्या है, मोस्ट प्रोड्यूस है और मोस्ट कंज्यूम्ड फर्टिलाइजर्स है, मोस्ट इम्पोर्टेड फर्टिलाइजर्स भी है। सबसे ज़्यादा इम्पोर्ट हम यूरिया का ही करते हैं। और अगर हम 100 किलो टोटल फर्टिलाइज़र का प्रोडक्शन करते हैं ना, तो उसमें से 86 केजी हम क्या है सिर्फ यूरिया ही प्रोड्यूस करते हैं। तो इन सब चीज़ों को रैशनलाइज करने के लिए गवर्नमेंट लेके आई रिटेंशन प्राइस स्कीम 1977। हमारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन गवर्नमेंट ने इसको क्या रिप्लेस किया न्यू यूरिया पॉलिसी 2015 से। अब जो न्यू यूरिया पॉलिसी 2015 है उसके अकॉर्डिंग क्या है कि जो सब्सिडी है वो क्या है कि फर्म्स को दी जाएगी कि वो कितना ज़्यादा फर्टिलाइज़र यूज कर रहे हैं, कितना फर्टिलाइज़र यूज कर रहे हैं। और जो यूरिया के प्राइसेस हैं वो फिक्स फिक्स किए जाएंगे by the government of India. Government of India क्या है, फिक्स करेगी। और अगर किसी भी फर्म की इनपुट कॉस्ट इंक्रीज़ हो रही है तो उसका कोई बेनिफिट नहीं होगा उस फर्म को। रिटेंशन प्राइस स्कीम में क्या था कि जो फर्म है अगर उसकी इनपुट कॉस्ट इंक्रीज़ हो रही है तो उसको जो सब्सिडी होती थी वो ज़्यादा मिलती थी। लेकिन गवर्नमेंट ने बोला कि भाई आपकी कॉस्ट बढ़ रही है, हमें कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि आप क्या करते हो कि आप कॉस्ट इनपुट ज़्यादा दिखा के हमसे ज़्यादा पैसे ले लेते हो। तो गवर्नमेंट ने बोला ऐसा कुछ नहीं होगा, आपको क्या है कि हम सब्सिडी फिक्स रखेंगे और जो एमआरपी है वो हम फिक्स करेंगे। इंडियन गवर्नमेंट सिर्फ और सिर्फ एमआरपी किसका फिक्स करती है, यूरिया का। बाकी जो 25 फर्टिलाइज़र यूज होते हैं वो सब मार्केट बेस्ड है, उनकी जो कॉस्टिंग है, जो एमआरपी है वो कंपनीज फिक्स करती है, ना कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। और इसके अलावा क्या है कि जो सब्सिडी होगी वो फिक्स होगी। और इसको जो अब इससे क्या होगा, जो फर्म्स हैं वो बोलेंगे कि भाई हमारी इनपुट कॉस्ट इंक्रीज हो गई है, आप फिर भी सब्सिडी को फिक्स रख रहे हो। तो गवर्नमेंट ने बोला कि भाई ठीक है, हम लोग क्या है एक पॉलिसी लेके आ रहे हैं, gas pooling policy. Gas pooling policy लेके आ रहे हैं, जिसके अंदर क्या है कि आपको हम डोमेस्टिकली और इम्पोर्टेड जो नेचुरल गैस है ना उसको हम प्रोवाइड कर देंगे आपको, जिससे क्या है कि आपकी जो इनपुट कॉस्ट है वो रिड्यूस हो जाए। इसके अलावा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या है नीम कोटेड यूरिया को यूज किया। नीम कोटेड यूरिया के जो अंदर क्या हुआ कि पहले ये यूरिया हो गया, अब इस यूरिया के ऊपर क्या है कि हमने नीम की कोटिंग कर दी। तो जब नीम की कोटिंग की जाएगी तो इससे क्या होगा कि जो इवेपोरेशन रेट है ना वो रिड्यूस हो जाएगा, इवेपोरेशन रेट डिक्रीज़ हो जाएगा, इवेपोरेशन रेट डिक्रीज़ हो जाएगा। और ये जो यूरिया है अगर इसको पानी के अंदर डालेंगे तो ये स्लोली डिज़ोल्व होगा, स्लोली डिज़ोल्व होगा। और जब ये स्लोली डिसॉल्व होगा तो उसकी वजह से क्या होगा, लीचिंग रेट क्या हो जाएगा वो रिड्यूस हो जाएगा, और जो ग्राउंड वाटर टेबल के अंदर जो पॉल्यूशन होता है वो रिड्यूस हो जाएगा। और इसका जो मेन उद्देश्य था वो ये था कि पहले क्या होता था कि जो यूरिया होता था ना उसको इंडस्ट्रियल पर्पज़ के लिए क्या डाइवर्ट कर दिया जाता था, ओके। और स्मगलिंग वगैरह होती थी यूरिया की नेपाल भूटान वगैरह में, तो इसलिए क्या है गवर्नमेंट लेके आई नीम कोटेड यूरिया। अब ये जो यूरिया है वो इंडस्ट्रियल पर्पज़ के लिए यूज नहीं हो सकता है। सबसे बड़ी जो मेन चीज़ है वो इसके अंदर वो ये है। अब हमारी कंट्री के अंदर जो यूरिया प्रोडक्शन होता है वो हंड्रेड परसेंट क्या है, नीम कोटेड यूरिया होता है। इसके अलावा क्या है कि जो बाकी के फर्टिलाइज़र्स हैं जैसे कि D A P, M O P, urea के अलावा बात कर रहा हूँ मैं, उनके लिए क्या है गवर्नमेंट ने स्कीम लेके आई nutrient based subsidy scheme. Nutrient based subsidy scheme किसके लिए, M O P, D A P, M A P, T S P. इसके अलावा एक दो और हैं उनके लिए न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी स्कीम है। इसमें क्या है कि जैसे मान के चलिए ये आपका तो इसमें क्या है, जैसे ये एक यूरिया का पूरा, सॉरी एमओपी का पट, ये क्या है, एमओपी का एक बैग है, ये टेन के जी का बैग है। अब क्या है कि इसके अंदर जो एक्चुअल एमओपी है ना वो सिर्फ क्या है टू किलो, टू किलोग्राम है। तो एनबीएस के अंदर क्या है कि ये टू के जी पे ही सब्सिडी दी जाएगी, ना कि इस टेन के जी के पूरे बैग पे दी जाएगी। ये थोड़ा ध्यान रखना है आपको। Subsidy is provided based on the nutrient content in the fertilizer, और nutrient based subsidy scheme urea को कवर नहीं करती है, ये ध्यान रखना है अच्छे तरीके से। और जो न्यू एन जो बाकी के फर्टिलाइजर्स हैं उनका जो प्राइस होता है वो मार्केट ड्रिवन होता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नहीं करती है, सिर्फ यूरिया का करती है। एनबीएस किसके अंदर है? वो ministry of chemical and fertilizer के अंदर है। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये याद रखना है कि cabinet committee on economic affairs वही क्या है डिटरमाइन करती है फर्टिलाइज़र सब्सिडी को। इसके अलावा जो cabinet committee on economic affairs है वो MSP, FRP, buffer stock इन सब के नॉर्म्स वगैरह और जो एमएसपी, बी, एफआरपी इनको डिक्लेयर करती है। अब बात करते हैं बायो फर्टिलाइज़र्स की। तो बायो फर्टिलाइज़र्स में क्या होता है कि वो कुछ लिविंग ऑर्गेनिज्म जैसे कि एल्गी, फंगी, बैक्टीरिया इनको यूज किया जाता है in the in the form of the bio fertilizers. Okay, ये ऑर्गेनिज्म क्या करते हैं, अपने एंजाइम्स की हेल्प से क्या है प्लांट को न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करते हैं। अपने एंजाइम्स की हेल्प से क्या है ये प्लांट को न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करते हैं। एग्जाम्पल्स कौन से हैं बायो फर्टिलाइजर्स के, जैसे कि एजेटोबैक्टर हो गया, एनाबेना हो गया, ट्राइकोडर्मा हो गया, माइकोजियल फंगी हो गई, ब्लू ग्रीन एल्गी यानी कि साइनोबैक्टीरिया हो गया, राइबोजियम हो गया, नॉस्टॉक हो गया। ये थोड़ा याद रखना है आपको। अगर हम नाइट्रोजन फिक्सेशन की बात करते हैं तो नाइट्रोजन फिक्सेशन कौन-कौन कर सकता है? लेग्यूम जैसे कि clover, pulse, soybean, alfalfa, peas, beans, lupins, elder tree, cowpea. Pea और बीन तो करेंगे, बस ये ध्यान रखना है आपको। इसके अलावा क्लोवर करती है, पल्सेस करती है और अल्फला करता है। That's it. Bio fertilizers की एडवांटेजेस क्या है? देखो बायो फर्टिलाइज़र क्या करते हैं, नाइट्रोजन फिक्सेशन में हेल्प करते हैं, पीएच लेवल को मेंटेन करते हैं और जो वेस्ट लैंड है उसको हम रिक्लेम कर सकते हैं, सॉइल का जो मॉइस्चर होता है उसको रिटेन कर सकते हैं हम, और जो सॉइल डाइवर्स बायोडाइवर्सिटी है उसको प्रिवेंट कर प्रिजर्व कर सकते हैं। इसके अलावा जो fertilizer as a fertilizer use किया जाता है वो होता है ग्रीन मैन्योर। ग्रीन मैन्योर इसका समझने का ना एक तरीका बता देता हूँ मैं आपको। जैसे मान के चलिए कि राइस की कल्टीवेशन करनी है मेरे को, तो उससे पहले क्या करते हैं ना, जो फार्मर होते हैं वो क्या है, ढैंचा बो देते हैं खिला खेत के अंदर, ढैंचा। अब जो ये ढैंचा होता है इसको हार्वेस्ट कर लेते हैं और फिर इस ढैंचे को क्या है पूरा खेत के अंदर डाल देते हैं और कुछ ऑर्गेनिज्म वगैरह डाल देते हैं, वर्मी कंपोस्ट कम और काव डंग वगैरह, ये सब चीज़ें डाल डूल के वो क्या है डिकम्पोजिशन कर देते हैं इसका। तो ये बन गया आपका green manure. It's as simple as that, green manure. अब कुछ बेनिफिट्स क्या होंगे, वही सब चीज़ें बेनिफिट्स जो कि बायो फर्टिलाइजर्स की है। एग्जाम्पल कौन कौन से हो गए जो कि हम ग्रीन मैन्योर में यूज करते हैं, जैसे कि ढेंचा हो गया, लोबिया हो गया, उड़द हो गई, मूंग हो गई, ग्वार हो गया। और जब एग्जाम आप एग्जाम आप देंगे तो इनको क्या है हिंदी में देखना है आपको। एग्रीकल्चर के क्वेश्चन करते टाइम अगर क्या है कि आपको समझ नहीं आ रहा है ना, तो आपको हिंदी को रेफ़र करना है। अब बात करते हैं हम फोडर प्रोडक्शन के इंडिया के अंदर जो चारा होता है, ठीक है। <clears throat> तो देखो नेपियर ग्रास वो काफ़ी न्यूज़ के अंदर है, ये ये फॉडर क्रॉप है इंडिया के अंदर, नेपियर ग्रास। बरसिम सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस्ड हमारे यहाँ पे क्या है, फॉडर होता है बरसिम। इसके अलावा जो फॉडर क्रॉप्स हैं वो कौन कौन सी है, sorghum, alfalfa, clover, lobia, barley, maize, mustard, maize sorry mustard नहीं है, पर्ल मिलेट और ओट्स वगैरह। ये थोड़ा ध्यान रखना है। अब बात करते हैं पेस्टिसाइड्स की। तो पेस्टिसाइड्स में क्या है कि जो पेस्टिसाइड्स होते हैं they are use to kill the insects, pest like the bacteria, viruses and fungi वगैरह, इनको किल करने के लिए यूज होते हैं। और ये ऑर्गेनिक भी हो सकते हैं और इनऑर्गेनिक भी हो सकते हैं। और जो पेस्टिसाइड होते हैं they can be viruses also, virus बना के भी उसको पेस्टिसाइड यूज किया जा सकता है। बैक्टीरिया हो सकता है, डिसइनफेक्टेंट हो सकते हैं या एंटी माइक्रोबियल हो सकते हैं। जो महाराष्ट्र है वो हमारी कंट्री के अंदर क्या है, सबसे ज़्यादा उसके अंदर पेस्टिसाइड का यूज़ होता है, और वो इसलिए क्योंकि कॉटन का प्रोडक्शन होता है वहाँ पे। अगर हम पर हेक्टेयर कंजम्पशन की बात करते हैं तो वो पंजाब के अंदर होता है क्योंकि वीट का प्रोडक्शन होता है वहाँ पे। क्रॉप वाइज पेस्टिसाइड की यूज यूज की बात करते हैं तो कॉटन के अंदर सबसे ज़्यादा होता है, फिर पैडी के अंदर होता है। पेस्टिसाइड्स के एग्जाम्पल जैसे कि पेस्टिसाइड के सब पार्ट होते हैं ये फंगीसाइड, हर्बिसाइड, इंसेक्टिसाइड्स। जो सिंथेटिक पेस्टिसाइड्स हैं उनके एग्जाम्पल हैं DDT, glyphosate, acephate, DEET, methylamide, boric acid. कुछ फर्टिलाइजर्स को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बैन कर दिया था और 2019 में गवर्नमेंट ने क्वेश्चन यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछ लिया था। वो कौन कौन से हैं? वो हैं आपके कार्बोफ्यूरेन, मिथाइल पार्थेनियम, फॉरेट, ट्राइफोस और मोनोक्रोटोफोस। ये थोड़ा ध्यान रखना है आपको।
जो पेस्टिसाइड्स हैं इंडिया के अंदर वो मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के साथ आ, क्या है कि रजिस्टर्ड होते हैं और गवर्नमेंट क्या है कि किसी भी पेस्टिसाइड के प्राइस को कंट्रोल नहीं करती है। आजकल हम लोग बायो पेस्टिसाइड्स की बात करते हैं तो उसके अंदर सिंपल सी बायो, बायो मतलब लिविंग, कुछ लिविंग पेस्टिसाइड का हम यूज करेंगे, जैसे कि आपका हो गया नीम, नीम का यूज कर सकते हैं, बेसिलियस थुरिंजिएंसिस जो कि एक बैक्टीरिया होता है, डेजी प्लांट का यूज कर सकते हैं जब बायो पेस्टिसाइड, या फिर गार्लिक और चिटिन का यूज कर सकते हैं। गार्लिक मतलब आपकी अदरक। ओके, ये चीज़ें थोड़ी ध्यान रखनी है आपको। और एक जो पॉइंट आपको ध्यान रखना वो ये है कि जो हाइब्रिड वेराइटीज़ होती है ना, जैसे कि एच वाई बी सीड्स हो गए, एच वाई बी सीड्स हो गए, तो वो क्या है, हार्मफुल नहीं है हमारे लिए। लेकिन जो ट्रांसजेनिक क्रॉप्स है ना, जैसे कि जी एम क्रॉप्स वगैरह हो गई, डी एम एच इलेवन वगैरह हो गई, ओके, ये इनकी जो सेफ्टी है ना, अभी बायो सेफ्टी अभी प्रूव नहीं हुई है कि ये सेफ़ हैं कंजम्पशन के लिए या नहीं। अब जो आगे बात करते हैं वो है हमारी एमएसपी से रिलेटेड। इसके लिए अभी लेक्चर बनाया जा रहा है दूसरा, उसको देखिएगा। Thank you, thank you very much.